हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और भाई आज की वीडियो में बात करेंगे अपनी tata tiago XT के बारे में। कई सारे भाई कह रहे थे कि अपनी tiago XT का जो रिव्यू है वो डाल दीजिए, तो भाई थोड़ा सा टाइम नहीं मिल पाया था माइलेज वगैरह टेस्ट करने में, तो ये जो रिव्यू है वो आज मैं आप लोगों के लिए डाल रहा हूँ। और tiago XT में क्या कुछ आपको मिल जाता है, क्या on road price है, क्या कुछ प्राइस में ब्रेकअप आपको मिलता है जो कि मैंने पे किया है गुड़गांव हरियाणा में, वो सारी बातें आपसे आज के वीडियो में करने वाला हूं। तो चलिए बात कर लेते हैं कि tiago XT में क्या कुछ आपको मिल जाता है। तो फ्रंट में आपको हेलोजन हेडलाइट्स यहाँ पे मिलती है और जो टर्न इंडिकेटर्स हैं वो उसी के आगे प्लेस किए गए हैं। क्रोम फिनिश का जो यूज़ है ग्रिल के नीचे किया गया है और पियानो ब्लैक कलर की जो ग्रिल है वो आपको यहाँ ऊपर मिल जाती है। लेकिन एक चीज़ मुझे ज़रूर लगी कि जो रेत मिट्टी इनके अंदर फंस जाता है उसको साफ़ करने में थोड़ा सा आपको मुश्किल का सामना भाई ज़रूर करना पड़ेगा। फोग लैंप्स इस गाड़ी में नहीं मिलते हैं। नीचे जो ब्लैक कलर का डिज़ाइन दिया गया है वो भी काफ़ी अच्छा लगता है और देखने में जो ओवरऑल लुक है फ्रंट की वो बढ़िया लगती है। जो लोअर बम्पर का डिज़ाइन है थोड़ा सा कॉर्नर टाइप दिया गया है, वो भी इस गाड़ी की लुक को और ज़्यादा एनहेंस कर देता है। ओवरऑल जो फ्रंट लुक है वो काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री आपको गाड़ी की लग सकती है। अब आपको इस गाड़ी की लुक्स कितना पसंद है नहीं है वो भाई आप देख सकते हैं। फ्रंट और साइड का जो व्यू है वो आप यहाँ से देख सकते हैं कि कैसे क्या लुक आपको यहाँ पे मिल सकती है। साइड की बात करें तो 14 इंच के टायर्स आपको मिलते हैं ब्लैक कलर के स्टील रिम और व्हील कवर के साथ में। किसी भी तरह का बॉडी किट का यूज़ नहीं किया गया है। एक सौ अड़सठ एम एम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको मिलती है एबीएस और ईबीडी के साथ में। रियर में ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। बॉडी कलर में ही ओ आर वी एम्स दिए गए और जो एलईडी टर्न इंडिकेटर्स हैं वो भाई उन्हीं के ऊपर प्लेस किए गए हैं। ए, बी या सी कोई सा भी पिलर आपको ब्लैकआउट किया हुआ नहीं मिलता है। नॉर्मल एंटीना आप छत पे देख सकते हैं और जो स्ट्रिप है वो भी ब्लैक कलर की ही इस वेरिएंट में आपको मिलती है। रियर स्पॉइलर मिल जाता है और जो कॉर्नर पे छोटे-छोटे डिजाइन्स यहाँ पे दिए हैं उससे अलग ही लुक भाई गाड़ी की बन जाती है। रियर और साइड का जो कंबाइंड लुक है वो भी भाई आप यहाँ से देख सकते हैं। हेलोजन में जो टेल लैंप है वो आपको मिलती है और गाड़ी के हिसाब से बढ़िया लुक आपको ये टेल लैंप्स गाड़ी में दे देते हैं। पीछे भी लोअर बम्पर पे थोड़ा सा डिज़ाइन दिया गया है और जो ब्लैक कलर का बम्पर है वो गाड़ी में बीच में यूज़ किया गया है। पार्किंग सेंसर्स बम्पर पे यूज़ किए गए हैं और जो बूट है उसको आप चाबी लगा के पीछे से खोल सकते हैं या फिर ड्राइवर सीट के पास जो लीवर दिया है उससे आप खोल सकते हैं। सीएनजी और लोकल फॉर वोकल का जो स्टिकर है वो आपको लेफ्ट साइड में मिल जाता है। बूट को खोल के देख लेते हैं कि बूट में आपको क्या कुछ यहाँ पे मिल सकता है। तो भाई बूट में जो सीएनजी का सिलेंडर है वो यहाँ पे रखा हुआ है और उसके रखने के बाद बहुत ज़्यादा जो स्पेस है वो आपको बूट में नहीं मिलता है। लेकिन भाई बूट में सिलेंडर के नीचे जो स्पेस है वो यहाँ पे दिया गया है और ये तीनों बैग यहीं पे रखे हैं क्योंकि सेलेरियो में ये तीनों बैग डाल के जो कंपैरिजन है वो मैंने किया था और तब से ये बैग भाई यहीं रखे हैं। तो देख सकते हैं कि जो सामान है वो सिलेंडर के नीचे आप रख सकते हैं।
पीछे वाली सीट को फोल्ड करने के बाद फ्रंट से लेकर रियर तक की जो लुक है वो यहाँ पे आप टाटा टियागो की भाई देख सकते हैं। तो बूट स्पेस ये ना समझें कि भाई बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा सा कम मिलता है, थोड़ा सा इश्यू आपको हो सकता है सामान रखने में, लेकिन बूट स्पेस आपको भाई टाटा टियागो में ज़रूर यहाँ पे मिलता है। इंटीरियर की बात करें तो रिमोट कंट्रोल चाबी आपको मिलती है, लॉक अनलॉक और पार्किंग लाइट ऑन करने के ऑप्शन के साथ में। कोई भी रिक्वेस्टिंग सेंसर आपको दरवाजे पे नहीं मिलता है। डुअल टोन में जो दरवाजे का इंटीरियर है वो आपको यहाँ पे मिलता है। ब्लैक कलर में ही डोर हैंडल्स दिए गए, चारों ही पावर विंडोज़ आपको मिल जाती है और जो ड्राइवर विंडो है वो वन टच अप या डाउन फंक्शन के साथ में आपको नहीं मिलती है। नीचे बोतल होल्डर और जो स्पीकर है वो भाई दरवाजे पे प्लेस किया गया है। पावर एडजस्टेबल ओ आर वी एम्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जिनको कि आप अंदर से बड़ी आसानी से एडजस्ट कर सकते हैं। ड्राइवर सीट की बात करें तो हाइट एडजस्ट का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपको नहीं मिलता है। बैकरेस्ट एडजस्ट कर सकते हैं, सीट आगे पीछे कर सकते हैं और फैब्रिक में ही जो सीट्स हैं वो इस गाड़ी में भाई आपको मिलती है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट फ्रंट सीट्स के ऊपर आपको मिल जाते हैं। और ये है भाई डैशबोर्ड की लुक, तो देख सकते हैं कि डुअल टोन में जो डैशबोर्ड है वो आपको इस गाड़ी में मिलता है। और जो साइड के एसी वेंट्स हैं उनके ऊपर क्रोम फिनिश का जो यूज है वो भी इस गाड़ी में आपको दिया गया है। और ये है फुल्ली डिजिटल एमआईडी मीटर इस गाड़ी का, जिसमें कि आप आरपीएम, सीएनजी का इंडिकेशन, पेट्रोल का इंडिकेशन और जो स्पीड है वो सब कुछ डिजिटली आप यहाँ पे देख सकते हैं। नोब दी गई है जिससे कि आप एमआईडी की जो डिटेल है वो भी भाई आसानी से देख सकते हैं। स्टीयरिंग की बात करें तो साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स आपको स्टीयरिंग पे मिल जाते हैं। पियानो ब्लैक फिनिश के यूज़ के साथ में जो डी शेप स्टीयरिंग है वो आपको गाड़ी में मिलता है। क्रूज कंट्रोल्स इस गाड़ी में आपको नहीं मिलते हैं। दो एयरबैग के साथ में गाड़ी आती है और स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं इस गाड़ी में। सेंटर कंसोल पे चलें तो क्रोम फिनिश के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं और जो हरमन का स्टीरियो है टच पैनल के साथ में वो इस गाड़ी में आपको मिलता है। चार स्पीकर्स आपको मिलते हैं, यूएसबी और ब्लूटूथ से आप इस स्टीरियो को कनेक्ट भाई कर सकते हैं। उसके नीचे जो सीएनजी और पेट्रोल का कन्वर्टिंग बटन है वो यहाँ पे दिया गया है। उसके अलावा कोई भी बटन आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। मैनुअली एसी और हीटर दोनों गाड़ी में मिलते हैं, जिसके की कंट्रोल्स यहाँ सेंटर कंसोल पे आप देख सकते हैं। 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट और यूएसबी पॉइंट इस गाड़ी में आपको मिल जाता है। छोटा मोटा सामान भी आप आगे रख सकते हैं। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में ये गाड़ी आती है। दो कप होल्डर्स मिलते हैं और पीछे भी एक बोतल रखने की जो जगह है वो भाई आपको मिल जाती है। ग्लो बॉक्स कंपार्टमेंट आपको डुअल स्पेस के साथ में इस गाड़ी में मिलता है। Manually adjustable day night I R V Ms दिए गए हैं और जो वैनिटी मिरर है वो आपको कोई से भी सनवाइजर पे भाई इस गाड़ी में नहीं मिलते हैं। फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं और काफ़ी मजबूत ग्रैब हैंडल्स आपको टाटा की गाड़ी में मिलते हैं। फ्रंट कैबिन में कोई भी लाइट नहीं दी गई है, केवल सेंटर में ही जो लाइट है वो आपको यहाँ पे मिलती है। तो ये था इस गाड़ी का फ्रंट कैबिन और देख सकते हैं कि कैसे क्या लुक आपको इस गाड़ी के फ्रंट कैबिन में मिलती है।
अब चलते हैं रियर में। तो रियर के दरवाजे पे भी डुअल टोन में इंटीरियर ब्लैक कलर के साथ में डोर हैंडल्स, पावर विंडो का कंट्रोल, बोतल होल्डर और जो स्पीकर है वो भाई दरवाजे पे दिया गया है। और ये है इस गाड़ी की रियर सिटिंग। तो रियर सिटिंग भी काफ़ी आरामदायक है, फिक्स हेडरेस्ट दिए गए और जो रियर पार्सल ट्रे है वो भी आपको मिल जाती है। बेंच फोल्ड के साथ में इस गाड़ी में सीट दी गई है। सेंटर आर्मरेस्ट या कप होल्डर कोई सी भी चीज़ आपको यहाँ पे नहीं मिलती है। बैठ के देख लेते कि स्पेस कितना क्या है। तो स्पेस भाई बिल्कुल बढ़िया इस गाड़ी में मिलता है, बहुत ज़्यादा नहीं है तो बहुत कम स्पेस भी आपको नहीं मिलता है। तो बीच का बम्प है वो थोड़ा सा ऊंचा ज़रूर है, उसके ऊपर पैर रख के बैठने में थोड़ी सी परेशानी भाई बीच के पैसेंजर को हो सकती है। पीछे की सीट पे बैठने के बाद जो इस तरीके की डैशबोर्ड लुक है वो भाई आपकी आंखों के सामने रहती है। अब बात कर लेते हैं इंजन की। तो इस गाड़ी में ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी, तिहत्तर बी एच पी, पिचानवे एन एम टॉर्क और छब्बीस पॉइंट नवासी किलोमीटर पर केजी की माइलेज के साथ में three cylinder Revotron petrol engine use किया गया है, जो कि भाई बढ़िया पावर इस गाड़ी को दे देता है। और सीएनजी में भी ज़बरदस्त पावर आपको टाटा टियागो में महसूस होती है। ये मैंने चला के खुद एक्सपीरियंस किया है। प्राइसिंग की बात करें तो Tata Tiago I C N G X T variant की जो एक शोरूम कीमत है वो है छः लाख उनहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये और ऑन रोड ये गाड़ी आपको पड़ती है लगभग सात लाख इकसठ हज़ार एक सौ उनतालीस रुपये की, जिसमें कि आपको अट्ठावन हज़ार रोड टैक्स देना पड़ता है, जिसमें कि आपकी नंबर प्लेट वगैरह का खर्चा होता है और इकतीस हज़ार के लगभग जो इंश्योरेंस है वो आपको पे करना पड़ता है। उसके अलावा मैंने गाड़ी में कोई भी एक्सेसरीज नहीं ली है, एक्सटेंडेड वारंटी नहीं ली है, तो सात लाख इकसठ हज़ार एक सौ उनतालीस रुपये में ये गाड़ी भाई मुझे ऑन रोड पड़ी है। ये प्राइस गुड़गांव के हैं और हो सकता है कि सिटी टू सिटी और स्टेट टू स्टेट ये प्राइसेस भाई वेरी कर सकते हैं। तो भाई बढ़िया गाड़ी है, चलने में ठीक ठाक है, स्पेस भी आपको पूरा मिलता है और जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो भी इस मॉडल में आपको मिल जाती है। अगर आपका भी बजट थोड़ा सा टाइट है और सात लाख बासठ या तिरसठ हज़ार रुपये तक में आपको गाड़ी चाहिए तो भाई आप आसानी से टाटा टियागो आई सी एन जी की तरफ जा सकते हैं। यही था आज का रिव्यू। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।